Dear parents का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Dear parents का मतलब होता है प्रिय माता-पिता या प्रिय अभिभावकों, यानी कि आपके बच्चे के स्कूल की तरफ से आपको कई बार कोई मैसेज आता है तो उसमें ऐसा लिखा हुआ रहता है Dear parents, या हिंदी में प्रिय माता-पिता या प्रिय अभिभावकों, यानी कि आपके बच्चे के संदर्भ में जब आपको कोई संबोधित करना चाहता है तो वो ऐसा लिखता है। जैसे कि आपको ये कहा जाए प्रिय अभिभावकों, कृपया सुनिश्चित करें कि आपका बच्चा कल आवश्यक पुस्तकें लेकर आए, तो आप कह सकते हैं dear parents please ensure your child brings the required books tomorrow. या अगर आप ये कहना चाहें कि स्कूल छुट्टियों के लिए बंद रहेगा प्रिय अभिभावकों, तो आप कह सकते हैं the school will be closed for holidays dear parents. या अगर आप ये कहना चाहें कि प्रिय अभिभावकों या प्रिय माता-पिता, हम आगामी कार्यक्रम के लिए आपके सहयोग का अनुरोध करते हैं, तो आप कह सकते हैं dear parents we request your cooperation for the upcoming event.
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।